हेलो स्टूडेंट्स, सो कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि सभी लोग एकदम बिंदास हैं और सभी की पढ़ाई शानदार चल रही है। काफी लंबे समय से कुछ स्टूडेंट्स का मुझे एक मैसेज रिसीव हुआ था कि सर एक वीडियो बनाएं about the dynamics of circular motion. तो मैं इसका प्लान कर ही रहा था। इसी दौरान आज क्लास के दौरान मैं जब एक बॉडी का free body diagram बना रहा था तो एक स्टूडेंट की आवाज आई कि सर आपने एक force मिस कर दिया। I was shocked. मैंने कहा कौन सा force मिस कर दिया? उसने कहा कि सर आपने M V square by R नहीं लगाया। मैंने कहा ये कौन सा force होता है? तो कुछ स्टूडेंट्स की आवाज आई centrifugal force, वहीं कुछ स्टूडेंट्स की आवाज आई centripetal force. मैंने कहा ये किधर लगता है? कुछ कहते हैं टुवर्ड्स द सेंटर लगता है, कुछ कहते हैं अवे फ्रॉम द सेंटर लगता है। मैंने कहा ये कौन लगाता है? इसका जवाब किसी के पास नहीं था। मैंने जब ये सुना M V square by R तो मेरा जवाब ये था कि ये कौन लगाता है, इसका जवाब किसी के पास नहीं था। इसी में से एक स्टूडेंट बोलता है कि सर जब पार्टिकल सर्कल में घूमता है ना तो ये force लगता है। तो मुझे एकदम से समझ में आया कि भैया जल्द ही इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाया जाए, क्योंकि स्टूडेंट्स को एक्चुअली में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी ही नहीं है। हम physics में बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, एडवांस लेवल की इलस्ट्रेशंस को सॉल्व करते हैं, लेकिन हमारे जो बेसिक फंडे हैं वही क्लियर नहीं है। इसी दौरान कुछ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट से भी मेरा डिस्कशन हुआ। मैंने उनसे पूछा कि तुम्हें किस तरह के चैलेंजेस फेस होते हैं इस टॉपिक में, तो उनका कहा कि सर हम क्वेश्चन पढ़ के ही ब्लैंक हो जाते हैं। मैंने कहा क्यों? कि सर हमें समझ ही नहीं आता कि what should be the first step, हमें किस डायरेक्शन में मूव करना चाहिए। और कुछ स्टूडेंट्स का कहना यह था कि सर हम यही नहीं समझ पाते कि कब किस force का कंपोनेंट कर देते हैं। कुछ क्वेश्चंस में तो ऐसा हुआ है कि एमजी का कंपोनेंट कर रखा है। मैंने कहा अच्छा, और सर कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जहां पर एमजी का कंपोनेंट नहीं किया, टेंशन का कंपोनेंट कर रखा है। तो क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद what should be the first step, how to select the axis, किस force को रिजॉल्व करें, मतलब किसके कंपोनेंट करें और किसके कंपोनेंट ना करें, इस तरीके के कई सारे कंफ्यूजन्स स्टूडेंट्स के दिमाग में चल रहे हैं। तो मैंने कहा क्यों ना एक ऐसा वीडियो बनाए जिसमें हम बहुत बड़ी-बड़ी बातें ना करें। हो सकता है कि आपने ऐसी बड़ी-बड़ी बातें ड्यूरिंग द क्लासेस करी हो और आपने यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे वीडियोस देखे हों जिसमें एडवांस लेवल के इलस्ट्रेशंस को circular motion में सॉल्व किया गया। लेकिन मैंने कहा कि उन सब चीजों को साइड में रखते हुए हमें आज चर्चा करनी है what are the basics steps. Dynamics का कोई भी प्रॉब्लम पढ़ने के बाद पहला स्टेप क्या होना चाहिए, किस डायरेक्शन में हमें सोचना चाहिए। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि physics में अगर किसी के फंडे क्लियर है ना तो वो इवन कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को भी डील कर सकता है और उसके करेक्ट आंसर तक पहुंच सकता है। तो आज का ये वीडियो स्पेसिफिक उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने अपनी लाइफ में कभी ना कभी dynamics of circular motion के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में चैलेंज फेस किया हो। लेकिन ये मेरा आपसे प्रॉमिस है कि अगर आज का ये वीडियो आप लोगों ने पूरा कंप्लीट देख लिया तो आज के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। क्लियर? तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज्यादा वक्त नहीं है हमारे पास। तो जैसा कि आप हेडिंग देख पा रहे हैं, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि centripetal force का मतलब क्या होता है। जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं, देयर इज अ सर्कल, ये इसका सेंटर है, और मान लीजिए यहां पर एक पार्टिकल है, और जब हम उस गिवन पार्टिकल का free body diagram ड्रॉ करते हैं ना, तो उस गिवन पार्टिकल पर तीन force लग रहा है। मान लीजिए उसमें से एक force इधर लग रहा है, इसे अपन ने बोला F1, एक force इधर लग रहा है, इसे अपन ने बोला F2, और एक force इस डायरेक्शन में लग रहा है, इसे हमने बोला F3। और ये फोर्सेस के हमें एंगल दिए हुए हैं। F1 का एंगल इस लाइन के साथ है, हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ अल्फा, और F3 का वर्टिकल लाइन के साथ ये एंगल क्या है, बीटा। ठीक, क्लियर है? मतलब मैंने इस गिवन बॉडी का free body diagram बनाया, तो इस बॉडी के ऊपर ये तीन force लग रहे थे, F1, F2 and F3। अब मैं यहां पर अगर आपसे ये सवाल पूछूं कि ये बताओ कि इस गिवन पार्टिकल पर net force towards the centre क्या है, ये आपको भी कैलकुलेट करना है और मुझे लिख करके बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपका आंसर क्या आ रहा है। मैंने क्या पूछा, मैं फिर से लिख करके बता देता हूं, net force towards the centre. बताइए net force towards the centre अगर हमें कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले हमें यहाँ पे फोर्सेस को रिजॉल्व करना होगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये वो एक्सिस है जो सेंटर से पास हो रही है। इस एक्सिस को अपन लोग रेडियल एक्सिस बोलते हैं। वो एक्सिस जो प्लेन में है और सेंटर से पास हो उसे क्या बोलते हैं, रेडियल एक्सिस। याद रखिएगा, आगे बहुत यूज आने वाला है। तो आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि यहां पर F1 का एक कंपोनेंट आएगा रेडियल डायरेक्शन में, जो कि कितना आएगा, F1 cos alpha। F2 तो ऑलरेडी टेंजेंशियल डायरेक्शन में लग रहा है, F2 का कोई भी कंपोनेंट नहीं आएगा, लेकिन आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे F3 का कंपोनेंट आएगा रेडियल एक्सिस के अलावा, लेकिन ये बाहर की तरफ आएगा। ये कंपोनेंट क्या होगा, F3 sin beta. Clear है? मैंने पूछा net force towards the centre बताइए। अगर टुवर्ड्स द सेंटर बोला है तो मैं यहां पर बोलूंगा वो एक्सिस जो सेंटर की तरफ है, वो एक्सिस जो सेंटर की तरफ है उसे पॉजिटिव लेंगे, और वो एक्सिस जो सेंटर से अवे है उसे नेगेटिव लेंगे। मतलब वो force जो सेंटर की तरफ लग रहा है उसे पॉजिटिव लिखिए, और वो force जो सेंटर से अवे लग रहा है उसे नेगेटिव लिखिए। बताइए net force towards the centre आप यहां पर क्या लिखने वाले हैं? This will be the F1 cos alpha plus या minus, minus F3 sin beta.
जनाब पता है ये जो आपने लिखा है ना, ये एक्सप्रेशन ये क्या है? यही है centripetal force. Centripetal force कोई नए तरीके का force नहीं होता। ये आप ये समझ लीजिए एक नई टर्मिनोलॉजी है जिसे हम यूज कर रहे हैं, या हम इसको बोल सकते हैं ये एक तरीके का नया आपके लिए वोकेबुलरी है कि जो भी net force towards the centre लग रहा होता है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक बॉडी पर बहुत सारे फोर्सेस लग रहे हैं, एन नंबर ऑफ फोर्सेस, और उसमें से मैंने net force towards the centre जब कैलकुलेट किया तो सपोज मेरे पास यहां पर ये निकल के आया, इसी का नाम रख दिया क्या हमने, centripetal force. सेंट्रीपिटल का मतलब आप समझिए, सेंटर पिटल का मतलब है टुवर्ड्स द सेंटर, इसी को बोला जाता है centripetal force. और सुनिएगा, this centripetal force will be equal to, आप क्या लिखेंगे, the mass into acceleration, AC. क्योंकि आपको पता है कि जब एक पार्टिकल सर्कल में घूम रहा होता है तो सेंटर की तरफ जो एक्सेलरेशन होता है उसे एसी लिखते हैं, और एसी की वैल्यू आपको याद होगी, that will be the V square by R. This is the cause and this is the effect. M V square by R is not a force, it is just a value of M into A. जैसा कि आपको एनएलएम में भी ये बात बताई गई थी कि एम ए कोई force नहीं होता, याद करिए। मैंने यहां पर जो भी लेफ्ट हैंड साइड में कॉज लिखा हुआ है ये उसका क्या है, इफेक्ट है। बॉडी पर एक force लगा, उस force की वजह से बॉडी के पास एक्सेलरेशन आया। तो ये जो M V square by R, जो स्टूडेंट हमेशा force force चिल्लाते रहते हैं ना, so be careful, M V square is not a force, it is just mathematically net force towards the centre जो लग रहा है उसकी वैल्यू है जनाब। क्लियर है मेरी बात? तो आज के बाद free body diagram बनाते समय एम वी स्क्वायर आर मत लगा दीजिएगा। आज के बाद याद रखिएगा, जो भी उस बॉडी पर net resultant force towards the centre आता है उसको हम centripetal force बोलेंगे और उसकी वैल्यू को इसके बराबर हम करेंगे। क्लियर? यहां पर हो सकता है F1 force एक टेंशन force हो, F2 force एक mg force हो, F3 एक कोई नया नॉर्मल force लग रहा हो। मतलब मैं यहां पर ये बताना चाह रहा हूं कि F1, F2, F3 कोई भी आपने जो फोर्सेस पढ़े हैं उनमें से कोई भी फोर्सेस हो सकते हैं, ठीक है। और इन फोर्सेस का जो नेट रिजल्टेंट है ना उसे हम centripetal force बोलेंगे। क्लियर है? तो इस बात को नोट डाउन कर लीजिए, ये बात तुम्हारे दिमाग में फीड होनी चाहिए कि आज के बाद ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है जो ये बोले कि सर आपने M V square by R तो नहीं लगाया। अरे भैया नहीं लगाएंगे M V square by R. Clear है बात? चलिए अब हम यहां पर dynamics of circular motion के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए क्या बेसिक्स स्टेप्स हैं, अब हम उस पर फोकस करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि वो बेसिक्स स्टेप्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
मैंने यहां पर पहले से ही सभी स्टेप्स को स्क्रीन पर लिख करके रखा हुआ है, जिससे मैं आपका टाइम सेव कर पाऊं और जल्दी से फटाफट मैं आपको सभी स्टेप्स को डिटेल में एक्सप्लेन कर पाऊं। तो वन बाय वन मैं सभी को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, देखिएगा। स्टेप नंबर वन, रीड करिए क्या लिखा हुआ है। The define the system and determine the plane of the circle in which system is performing the circular motion. Define the system का मतलब क्या है? अरे सबसे पहले आप ये डिसाइड करिए कि आप किस बॉडी की बात करने वाले हैं, किस सिस्टम की बात करने वाले हैं, क्योंकि जब हम डायनामिक्स की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमें force एनालिसिस करना होगा। मतलब हम यहां पर बॉडी का free body diagram बनाएंगे। अरे आप जिस बॉडी का free body diagram बनाने जा रहे हैं, पहले डिसाइड तो करिए वो सिस्टम क्या है। तो सबसे important define the system, and the second ये क्या लिखा, प्लेन। ये बहुत इंपॉर्टेंट कि जब पार्टिकल circular motion कर रहा है तो किस प्लेन में घूम रहा है भाई। प्लेन नहीं पता होगा तो चीजें बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी। मान लीजिए पार्टिकल इस तरीके से घूम रहा है, this is a vertical plane. अगर मान लीजिए पार्टिकल इस तरीके से घूम रहा है तो this is a horizontal plane. मान लीजिए पार्टिकल इस तरीके से घूम रहा है, इस तरीके से किसी इंक्लाइंड सरफेस पर, तो this is a inclined plane. तो सिस्टम डिफाइन करिए, उसके बाद प्लेन ऑफ अ सर्कल जरूर फाइंड आउट करिए कि पार्टिकल जिस सर्कल में घूम रहा है उस सर्कल का प्लेन क्या है। और अगर तुम्हें प्लेन पता चल गया तो तुम्हें सेंटर पता चल जाएगा, और अगर तुम्हें सेंटर पता चल गया तो सेंटर और पेरीफेरी के बीच का जो डिस्टेंस है दैट इज व्हाट रेडियस, तुम्हें रेडियस पता चल जाएगा। तो देखिएगा स्टेप नंबर टू क्या लिखा हुआ है, find the radius and the centre of the circle. जब मैं स्टेप्स ड्यूरिंग द लेक्चर बताता हूं ना तो स्टूडेंट्स स्माइल करते हैं। स्टूडेंट्स कहते हैं कि ओ ये तो बहुत ही सिंपल पॉइंट है भैया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार जल्दबाजी में हमसे गलती हो जाती है, हमें पता ही नहीं होता कि प्लेन क्या है, और जब आपको प्लेन ही नहीं पता होगा तो डेफिनेटली आपको सेंटर फाइंड आउट करने में भी मिस्टेक कर सकते हैं। So always be careful, you have to find the centre as well as the radius. This is a step number two. जो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। Now come to the next step, define the axis. ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बात हमें कहीं ना कहीं न्यूटन लॉज ऑफ मोशन के दौरान भी बताई जाती है, लेकिन उस दौरान हम उन सब बारीकियों पे ज्यादा ध्यान नहीं देते और वहां बहुत ज्यादा यूज भी नहीं आ पाता, तो हम बच के निकल जाते हैं, लेकिन यहां बच के नहीं निकल पाते। डिफाइन एक्सिस मतलब आपको यहां पर फोर्सेस को रिजॉल्व करना है, मतलब आपको फोर्सेस को कंपोनेंट में ब्रेक करना है। तो आपको डिसाइड करना होगा कि हम कौन कौन से एक्सिस सेलेक्ट करें। तो यहां पर आपको रिकमेंड किया जाएगा कि आपकी जो वन एक्सिस है ना, that should be in the radial direction. आपकी एक एक्सिस रेडियल डायरेक्शन में होनी चाहिए। रेडियल डायरेक्शन का मतलब समझ गए होंगे, ये एक्सिस प्लेन में होगी और ये एक्सिस कहां से पास कर रही होगी, फ्रॉम द सेंटर। क्लियर है, अलोंग द रेडियल डायरेक्शन। इसके बाद अगर जरूरत पड़ती है तो नेक्स्ट अगली एक्सिस जो होगी आपकी वो होगी टेंजेंशियल डायरेक्शन में। आप देख पा रहे हैं ये दोनों एक्सिस जो हैं वो प्लेन में ही होंगी, जिस प्लेन में पार्टिकल circular motion परफॉर्म कर रहा है। जैसे कि मैं यहां पर कह सकता हूं, मान लीजिए एक पार्टिकल इस तरीके से circular motion परफॉर्म कर रहा है, अब मुझे यहां पर एक्सिस सेलेक्ट करनी है। तो आज से पहले हम अपने हिसाब से अपने कोऑर्डिनेट सिस्टम में एक्सिस सेलेक्ट कर लिया करते थे, अपन का जो मन करता था उसको वाई एक्सिस मान लेते, जो मन करता था उसको एक्स एक्सिस मान लेते थे। लेकिन यहां पर आपको रिकमेंड किया जा रहा है आपकी वन ऑफ द एक्सिस जो है वो रेडियल डायरेक्शन में होनी चाहिए और इनवर्ड डायरेक्शन को आप पॉजिटिव कंसिडर करें, और आपकी वन ऑफ द एक्सिस इसी प्लेन में टेंजेंशियल डायरेक्शन में होनी चाहिए। मतलब दो एक्सिस प्लेन में, जिसमें से एक एक्सिस टुवर्ड्स द सेंटर और एक एक्सिस टेंजेंशियल डायरेक्शन में रहनी चाहिए। जनाब ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें पता है इन डायरेक्शंस में हमें एक्सेलरेशन पता है। हमने जब पढ़ा था एक्सेलरेशन को, जब समझा था, तो हमने एक्सेलरेशन को ऑलरेडी इसी तरीके से ब्रेक किया था। आपको याद होगा आपने सेंट्रीपिटल और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन के बारे में काइनेमेटिक्स में पढ़ा था। एक्सेलरेशन की डिटेल्ड एनालिसिस जब हमने करी तो चीजों को सिंप्लीफाई करने के लिए एक्सेलरेशन को दो कंपोनेंट में तोड़ दिया था, एक था एसी और एक था एटी। आपको याद होगा एसी एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट था जो वेलोसिटी के क्या था, परपेंडिकुलर था, और एटी वो कंपोनेंट था जो वेलोसिटी वेक्टर के अलोंग था। तो जब आप ऑलरेडी एक्सेलरेशंस को इस तरीके से पढ़ते हुए आए हैं एसी और एटी, तो क्यों ना भाई हम एक्सिस को इसी तरीके से ब्रेक करें, क्योंकि हमें पता है कि एसी हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर रहेगा और एटी जो है वो हमेशा इस लाइन के अलोंग रहेगा। तो आपकी मेहनत बच जाएगी, क्योंकि आप जानते हैं भाई एसी की value V square by R होती है। तो समझ में आया, प्लेन में जब भी एक्सिस सेलेक्ट करनी हो तो हमेशा एक रेडियल एक्सिस और एक टेंजेंशियल एक्सिस तुरंत नोट डाउन कर लें, हर एक एक स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ देखिएगा यहां पर perpendicular to first and second axis, मतलब अगर जरूरत पड़ती है तो हम यहां पर एक एक्सिस और सेलेक्ट करेंगे और वो एक्सिस जो है वो देखना ध्यान से क्या लिखा हुआ है, वो एक्सिस इन दोनों के परपेंडिकुलर होगी। और आप इतने समझदार हैं, ये दोनों एक्सिस प्लेन में है और इनके परपेंडिकुलर का मतलब क्या है, इस प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगी।
मतलब दो एक्सिस प्लेन में और एक एक्सिस प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। इंटरेस्टिंग बात आपको बता दूं कि circular motion कैसा मोशन है, जल्दी बताइए। प्लेनर मोशन है, और अगर ये प्लेनर मोशन है तो एक बात बताइए, नेट force उस डायरेक्शन में जो कि प्लेन के परपेंडिकुलर है क्या होना चाहिए? जीरो। मतलब हमेशा प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो इक्विलिब्रियम ही आएगा। मतलब नेट force प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, मतलब मैं कह सकता हूं अगर कहीं जरूरत पड़ी तो यहां पर ये वाला टर्म हमेशा जीरो आने वाला है। क्या मेरी बात समझ आ रही है आप लोगों को? क्लियर है? पहला axis along the radial direction, और हमेशा याद रखना अलोंग द रेडियल डायरेक्शन जो भी net force towards the centre होगा उसे बराबर हम लिखेंगे m इंटू ए सी के। क्लियर है बात? एक्सिस सेलेक्ट करने के बाद अगला स्टेप क्या होता है भाई? फोर्सेस को ब्रेक करते हैं और उसके बाद न्यूटन सेकंड लॉ लगाते हैं। तो ये इक्वेशन तो देखो हमेशा ही बननी है। अगर आप circular motion में किसी भी सवाल को सॉल्व कर रहे हैं ना, तो ये वाली इक्वेशन बनाए बिना तो आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। Net force towards the centre बराबर m इंटू ए सी, क्योंकि अगर पार्टिकल circular motion कर रहा है तो उसके पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन तो होगा ही होगा, क्योंकि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या करता है? वेलोसिटी के डायरेक्शन को बदलता है। और अगर पार्टिकल circular motion कर रहा है तो वेलोसिटी का डायरेक्शन बदलना तय है। मतलब बिना इस इक्वेशन के डायनामिक्स में आप आगे नहीं बढ़ने वाले, तो ये तो आपको इक्वेशन बनानी ही पड़ेगी। दूसरा, अलोंग द टेंजेंशियल डायरेक्शन आपको पता है नेट force इस तरीके से लिखेंगे एफ टी बराबर एम इंटू ए टी। अब हो सकता है कुछ प्रॉब्लम्स में इस इक्वेशन की जरूरत ना भी पड़े। क्यों? अरे भैया circular motion में ए टी हो भी सकता है और ना भी हो। क्या बोला? सोचिए, अगर यूनिफॉर्म circular motion हो रहा है तो स्पीड कांस्टेंट है, और अगर स्पीड कांस्टेंट है तो एटी की वैल्यू क्या रहेगी? जीरो। तो उस केस में टेंजेंशियल डायरेक्शन में नेट force क्या होगा? जीरो। और अगर नॉन यूनिफॉर्म circular motion हो रहा है, मतलब एक ऐसा circular motion जिसमें speed of a particle change हो रहा है, तो जब speed of a particle change हो रहा होगा तो डेफिनेटली वहां पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा, और अगर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा तो इस इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी। मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये वाली इक्वेशन हमें जरूरत तब पड़ सकती है जब particle non uniform circular motion कर रहा है। क्लियर? नोट डाउन कर लिया? बढ़ूं आगे। ये वाली इक्वेशन, ये तो तय ही है कि circular motion एक प्लेनर मोशन है और प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हमेशा नेट फोर्सेस जीरो रहेंगे।
ये तीन स्टेप ब्रह्मास्त्र हैं। अगर डायनामिक्स का कोई भी प्रॉब्लम किसी भी बुक से उठा लीजिएगा, कितने भी एडवांस लेवल का हो, और अगर आपने इन तीनों स्टेप्स को सही से फॉलो अप किया ना, तो I am sure hundred percent आप, आप फाइनली अपने आंसर तक पहुंच जाएंगे। होप कि मैंने जो आपको ये स्टेप्स बताए हैं ये आपको समझ में आ गए। अब स्टेप्स बता दें और उस पर कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व ना करें तब तक वाकई में मजा नहीं आता, क्योंकि स्टेप्स सीख तो लिए लेकिन स्टेप्स को अप्लाई करना भी जरूरी है। तो इसलिए अब मैं यहां पर कुछ आपके लिए न्यूमेरिकल लेकर के आया हूं जिनमें मैं इन तीनों स्टेप्स को अप्लाई करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि how to deal the problems. तो चलिए आगे बढ़ें फिर। तो इन सभी स्टेप्स को नोट डाउन करिए फटाफट और आगे बढ़ते हैं। ये देखिएगा, ऑलरेडी क्वेश्चन इस समय आपके सामने स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। एक पार्टिकल जिसका मास m है उसे एक स्ट्रिंग से हैंग किया गया जिसकी लेंथ L है, और उस पार्टिकल को इस तरीके से घुमाया जा रहा है। मतलब आप समझ पा रहे होंगे, एक पार्टिकल है और उसे इस तरीके से घुमा रहे हैं, लाइक this, ठीक। जब यहां पर ये पार्टिकल वर्टिकल एक्सिस के साथ थीटा एंगल पर है, मतलब जो स्ट्रिंग है वो वर्टिकल एक्सिस के साथ थीटा एंगल पर है, उस समय हमें इस पार्टिकल की स्पीड भी दी हुई है, this speed is v naught, ठीक है, ये दिया हुआ है। और हमसे बोला जा रहा है कि find the tension acceleration of a particle. सवाल में कुछ भी पूछा जाए, लेकिन अगर वो तीन स्टेप्स याद हैं तो पहले उन तीन स्टेप्स को सिंसियरली फॉलो करना है। डिफाइन द सिस्टम, सिस्टम कौन है? अरे किसकी चर्चा करने जा रहे हैं? इस ब्लॉक की चर्चा करने जा रहे हैं, ठीक है। मतलब हमें यहां पर इस ब्लॉक का free body diagram बनाना होगा। क्लियर है मेरी बात? अब ध्यान से सुनना, व्हाट इज द प्लेन? ये पार्टिकल किस प्लेन में घूम रहा है? तो आपको दिख रहा होगा ये इस प्लेन में घूम रहा है। ये कौन सा प्लेन है बेटा? ये वर्टिकल प्लेन है। आपने सुना भी होगा वर्टिकल circular motion, ये वही वाला प्लेन है, ये वर्टिकल प्लेन। नेक्स्ट स्टेप क्या था? सेंटर। एक बात बताओ, अगर ये सर्कल है तो इसका सेंटर यही तो होगा, और ये रेडियस ये होगी, और इस समय रेडियस आपको दिखाई दे रहा होगा वो एल के बराबर होगा, और एल क्या है? The length of a string. Clear है इतनी बात? अब आते हैं last but one of the most important step, define the axis. अब आपको एक्सिस सेलेक्ट करनी है, मैं यहां पे कलर चेंज कर लेता हूं और मुझे जल्दी से बताइएगा एक्सिस अब किस तरीके से आप सेलेक्ट करने वाले हैं। यस, आपको समझ में आ रहा होगा, one of the axis should be in the radial direction. एक एक्सिस आप रेडियल डायरेक्शन में सेलेक्ट करेंगे, ये, ये एक्सिस, और एक एक्सिस आप इस तरीके से टेंजेंशियल डायरेक्शन में सेलेक्ट करेंगे।
क्लियर? अब इस बॉडी का free body diagram बनाइए। क्या बनाइए? Free body diagram. मुझे जल्दी से बताइए कि इस गिवन पार्टिकल पर कितने force लग रहे होंगे। देखिए ध्यान से, आप अगर ध्यान से ऑब्जर्व करें तो इस पार्टिकल पे दो ही force लग रहे होंगे। मैं यहाँ पे सेपरेटली इसका free body diagram बना देता हूं। एक इस पर टेंशन लग रहा है ड्यू टू द स्ट्रिंग और दूसरा force इसके ऊपर mg लग रहा है। क्या इसके अलावा इस पे और कोई फोर्सेस हैं क्या? सिर्फ दो ही फोर्सेस हैं। क्लियर है ये बात? अब यहां पर ऑब्जर्व करिए, आपने एक एक्सिस ये सेलेक्ट करी है रेडियल डायरेक्शन में और एक एक्सिस ये सेलेक्ट करी है। तो आप ऑब्जर्व करें तो रेडियल एक्सिस के अलोंग ऑलरेडी पहले से टेंशन force है, तो you don't need to resolve the tension force. अरे भैया उस force के कंपोनेंट करेंगे ना जो एक्सिस के अलोंग नहीं है। अरे टेंशन तो ऑलरेडी एक्सिस के अलोंग है, तो क्या टेंशन का कंपोनेंट करोगे क्या? नहीं करोगे। जरा ध्यान से देखो, mg कहां लग रहा है? नीचे की तरफ। क्या mg रेडियल या टेंजेंशियल डायरेक्शन में लग रहा है क्या? ना तो mg रेडियल डायरेक्शन में है और ना ही टेंजेंशियल डायरेक्शन में है। तो आपको यहां से समझ में आ गया होगा हमें mg का कंपोनेंट करना पड़ेगा। और आपको दिख रहा है ये एंगल थीटा, तो ये वर्टिकल लाइन के साथ ये एंगल थीटा, तो ऑब्जर्व करिएगा ये एंगल थीटा, तो अगर ये थीटा तो वर्टिकली अपोजिट ये एंगल भी थीटा। तो मैं यहां पर mg के दो कंपोनेंट करता हूं, एक रेडियल एक्सिस के अलोंग ये कंपोनेंट हो जाएगा mg cos theta और एक टेंजेंशियल एक्सिस के अलोंग और ये कंपोनेंट हो जाएगा mg sin theta. समझ में आया? अरे mg का कंपोनेंट क्यों किया, क्या ये बात क्लिक करी? टेंशन का कंपोनेंट क्यों नहीं किया, क्या ये बात समझ आई? अरे जो force ऑलरेडी एक्सिस के अलोंग है उसके कंपोनेंट नहीं करेंगे, कंपोनेंट उसका होगा जो एक्सिस के अलोंग नहीं है, और वो कौन था? mg। अब जरा ध्यान से देखना, ये रही रेडियल एक्सिस, क्या दिख रही है सभी को भाई? बताओ net force towards the centre कितना है, जल्दी से इक्वेशन लिख करके बताइए। देखिए टेंशन force सेंटर की तरफ लग रहा है और mg cos theta away लग रहा है, तो बताइए पहली इक्वेशन क्या लिखूंगा? Tension minus mg cos theta. क्या मेरी बात समझ आ रही है? Tension minus mg cos theta बराबर क्या लिखूंगा? M V square by R. R की वैल्यू क्या है? एल। ध्यान से देखिए फर्स्ट पार्ट में आपसे टेंशन इन स्ट्रिंग पूछी गई थी, खत्म हो गया सवाल। यहां से देख करके समझ में आ रहा है कि टेंशन की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई बेटा हमारे पास, m g cos theta plus m v naught square by L. This is the answer of A part. नहीं आया समझ। नेक्स्ट पार्ट क्या है? Acceleration of a particle. ओहो हो, एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है। अच्छा एक बात बताइएगा, यहां पर आपके पास टेंजेंशियल डायरेक्शन ये दिख रहा है, और ध्यान से ऑब्जर्व करिए क्या टेंजेंशियल डायरेक्शन में सिर्फ mg sin theta ही लग रहा है? और अगर सिर्फ mg sin theta लग रहा है तो क्या मैं यहां पर टेंजेंशियल डायरेक्शन में ये इक्वेशन लिख सकता हूं क्या? mg sin theta is equal to m into A T, m से m कैंसिल आउट, जल्दी से बताइए ए टी की वैल्यू क्या आ गई यहां से, g sin theta. मतलब इस समय इस पार्टिकल के पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी है जनाब।
क्योंकि आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि mg sin theta जो कंपोनेंट है वो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा। तो मैं यहां पर बोल सकता हूं मेरे पास एटी की वैल्यू g sin theta आ गई। मुझसे पूछा acceleration of a particle, be careful, ये आंसर नहीं है, क्योंकि पार्टिकल जब सर्कल में घूम रहा है तो उसका जब हम नेट एक्सेलरेशन लिखेंगे, क्या लिखेंगे जनाब, नेट एक्सेलरेशन। थोड़ा सा इसको ऊपर स्लाइड कर लेते हैं। यस, अगर मैं नेट एक्सेलरेशन लिखना चाहूंगा तो बताइए नेट एक्सेलरेशन आप क्या लिखेंगे, तो square root of AC square plus A T square. और आपको पता अगर स्पीड दी हुई है तो आपको एसी पता है, एसी की वैल्यू क्या होगी, V square by R, R की वैल्यू एल का होल स्क्वायर। बी केयरफुल, यहां पर ब्लंडर होता है, लोगों को एसी की वैल्यू तो याद रहती है, वी स्क्वायर बाय एल लिख करके आगे बढ़ जाते हैं। अरे भैया उसका भी तो स्क्वायर करना पड़ेगा, स्क्वायर का स्क्वायर होगा, देख, देख लेना भाई ध्यान से। प्लस एटी, एटी की वैल्यू कितनी है, जी साइन थीटा। तो यहां पर ये आपके पास आ गया क्या, नेट एक्सेलरेशन। यहां पर इस प्रोफाइल के कई बार आपने सवाल देखे होंगे, अगर आप जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको इस प्रोफाइल के सवाल मिले होंगे। कैसे बताता हूं, देखिएगा कि आपसे पूछा जाता है कि जब बॉब यहां पर है तो उसका नेट एक्सेलरेशन क्या होगा। तो वहां पर अलग-अलग एरो बने होते हैं, एक एरो ऐसे बना होता है टुवर्ड्स द सेंटर, एक एरो बनाता है टेंजेंशियल डायरेक्शन में। अगर तुम ध्यान से देखो तो बेटा इस समय इसके पास एसी भी है और इस समय एटी भी है, और एसी और एटी का resultant will decide the net acceleration, और इन दोनों का रिजल्टेंट जिस डायरेक्शन में आएगा वो होगा तुम्हारा क्या, नेट एक्सेलरेशन। समझ में आया फंडा? क्वेश्चन टफ नहीं है, आप देख पा रहे होंगे एक लाइन में ही हमारा आंसर आ गया है, लेकिन हमें यह समझना जरूरी है कि हमने अप्रोच कैसे किया। आपको समझ में आ रहा होगा कि उन तीन स्टेप्स को किस तरीके से यूज करना है, क्यों मैंने यहाँ पे टेंशन के कंपोनेंट नहीं किए, क्यों मैंने यहाँ पे सिर्फ एमजी के कंपोनेंट किए। मैं यही कॉन्सेप्ट आपको समझाना चाह रहा हूं। क्लियर है? सभी को समझ में आ रहा है पक्का? अगर समझ में आ गया तो कमेंट बॉक्स में एक बार यस लिख करके जरूर बताइएगा, जिससे कि मुझे समझ में आए कि मेरी बात को आप लोग बेहतर तरीके से कनेक्ट कर पा रहे हैं। तो देखिए अगला सवाल बढ़ते हैं आगे की तरफ। ये, ये भी अपने आप में एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और डेफिनेटली अगर आपने circular motion पढ़ा है तो ऐसा हो नहीं सकता कि इस प्रोफाइल का क्वेश्चन आपने सॉल्व ना किया हो। मैं आपको बता दूं कि यहां पर एक एम मास का पार्टिकल है जो यहां पर एक स्ट्रिंग से कनेक्टेड है और इस तरीके से इसे घुमाया जा रहा है। मतलब जब ये घूम रहा है तो इस दौरान यहां पर इसकी स्पीड थ्रू आउट द जर्नी हर पॉइंट पर कांस्टेंट।
इस तरीके से चल रहा है। मतलब मैं यहां पर ये बोल सकता हूं कि ये जो गिवन पार्टिकल है ना, ये यहां पर यूनिफॉर्म circular motion कर रहा है। मैंने क्या बोला, ध्यान से देखना, क्या बोला मैंने बेटा, यूनिफॉर्म circular motion कर रहा है। इसका मतलब आपको क्या समझ आया, मतलब थ्रू आउट द जर्नी इसकी स्पीड हमेशा क्या है, कांस्टेंट है। तो चलिए यहां पर आप देखिए क्या क्या पूछा गया, tension in a string, speed of a particle and time period of revolution. Solve करिए और कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए कि आपका आंसर क्या आने वाला है। वीडियो को पॉज कर दीजिए, बिना एफर्ट किए सॉल्यूशन नहीं देखना है, खुद से ट्राई करिए। डायनेमिक्स का कोई भी क्वेश्चन आ जाए, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हर सवाल का फंडा बिल्कुल क्लियर है। वो तीन स्टेप्स अगर आपको क्लियर है, उन तीन स्टेप्स को फॉलो करिए, आप आंसर तक पहुंचेंगे, ये मेरा कॉन्फिडेंस है। मुझे उम्मीद है कि मेरे बताए हुए इंस्ट्रक्शंस को आप सिंसियरली सुन रहे हैं। हाँ चलिए स्टार्ट करें। सिस्टम, पार्टिकल, प्लेन क्या है इस बार जरा ऑब्जर्व करिए। इस बार पार्टिकल जिस प्लेन में घूम रहा है वो प्लेन इस तरीके का प्लेन है, and this is a horizontal plane. इस बार पार्टिकल हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रहा है बेटा। और जरा एक बात बताना, अगर ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रहा है तो what will be the centre? क्या ये सेंटर होगा क्या? नहीं। अरे भैया प्लेन ये है तो सेंटर भी तो प्लेन में होगा, ये सेंटर होगा। और अगर ये सेंटर है तो बताइए what will be the radius? क्या इस बार आप रेडियस एल बोल देंगे क्या, जैसे पिछले सवाल में आपने बोला था? इस बार रेडियस एल नहीं है जनाब, जब ये सेंटर है तो ये वाला डिस्टेंस ही तो रेडियस होगा। ये कॉमन मिस्टेक है। और आप देख पा रहे होंगे अगर ये लेंथ एल है तो ये एल कॉस थीटा और ये वाली लेंथ जो है वो कितनी हो जाएगी, एल साइन थीटा। अब समझ में आई इंपॉर्टेंस स्टेप नंबर टू की। भैया प्लेन, सेंटर, रेडियस बहुत इंपॉर्टेंट है। हर बार जरूरी नहीं है कि रस्सी जहां पर कनेक्टेड हो वही सेंटर होगा। अरे कुछ भी हो सकता है भाई। प्लेन देखिए, क्या देखिए, प्लेन देखिए। अभी हॉरिजॉन्टल प्लेन है, अभी मान लीजिए इस तरीके से किसी एंगल पे घुमा रहे होंगे तो सेंटर किसी एंगल पर भी आ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एफबीडी बनाए भाई इसका। हमने कहा भाई टेंशन इधर लगेगी, एमजी नीचे लगेगा, क्लियर है बात। हमें अब एक्सिस सेलेक्ट करनी है, हमारा सेंटर इधर, ये रहा सेंटर, ये रहा रेडियस आर और उसकी वैल्यू है एल साइन थीटा। मुझे एक्सिस सेलेक्ट करनी है तो एक एक्सिस मैं लूंगा रेडियल डायरेक्शन में। रेडियल डायरेक्शन मतलब वो डायरेक्शन होगा जो प्लेन में है और सेंटर से पास कर रहा है, यस और नो। तो मैं कहूंगा ये मेरी एक एक्सिस होगी बेटा, ये रेडियल एक्सिस है, यस और नो।
अब ये रेडियल एक्सिस, टेंजेंशियल एक्सिस आपको समझ में आ रहा होगा, यहां जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब ये particle uniform circular motion perform कर रहा है तो यहां पर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है ही नहीं। लेकिन अच्छा एक बात बताना, ये रहा प्लेन हॉरिजॉन्टल, तो ये वाली कौन सी एक्सिस है? ये वाली, ये वो एक्सिस है जो इस प्लेन के परपेंडिकुलर थी, तीसरी वाली एक्सिस, याद आ रहा है? तो मैं कहूंगा कि ये मेरी रेडियल एक्सिस हो गई और ये वो एक्सिस होगी जो प्लेन के परपेंडिकुलर है। टेंजेंशियल डायरेक्शन में यहाँ पे कोई भी force नहीं है, टेंशन और एमजी जो है वो लग रहे हैं और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कोई भी force नहीं आ रहा। बताइए क्या करें? क्या तुम इस बार एमजी का कंपोनेंट करोगे? क्या तुम इस बार एमजी का कंपोनेंट करोगे? नहीं करोगे। एमजी तो ऑलरेडी एक्सिस के अलोंग लग रहा है। टेंशन देखो भैया एंगल पे लग रहा है ना, तो टेंशन रेडियल के अलोंग है और ना ही इस एक्सिस के अलोंग है। तो यहां पर ऐसा कौन सा force है जिसका हमें कंपोनेंट करना चाहिए? वो है टेंशन force. जरा ध्यान से देखिएगा, यहां पर ये एंगल थीटा है तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये एंगल भी कितना हो जाएगा, थीटा। तो यहां पर मैं बोलूंगा टेंशन का वर्टिकल कंपोनेंट हुआ कॉस थीटा और टेंशन का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जनाब क्या हुआ, T sine theta. Yes और नो? क्या ये किसी को समझ में आया भाई? अरे क्लियर है बात? तो मैं यहां पर कहूंगा टेंशन का वो कंपोनेंट जो सेंटर की तरफ है टी साइन थीटा, वो क्या कर रहा है, T sine theta is equal to mass into acceleration, acceleration is v square by r, equation number one. Tension का साइन थीटा कंपोनेंट प्रोवाइड करेगा सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। तो ये इक्वेशन लिखेंगे और ध्यान से देखिएगा, टी कॉस थीटा और एमजी क्या इस प्लेन के परपेंडिकुलर हैं? और मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में नेट force हमेशा जीरो होगा, क्योंकि circular motion एक प्लेनर मोशन है जनाब। तो क्या मैं बोल सकता हूं टी कॉस थीटा जो ऊपर की तरफ लग रहा है और एमजी जो नीचे की तरफ लग रहा है, ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। तो मैं सीधे सीधे बोल सकता हूं ऊपर वाला force that is T cos theta और नीचे वाला force एमजी, ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। This will be the equation number two. Equation लिखना आना चाहिए भाई, अगर इस इक्वेशन आप लिख पा रहे हैं तो इसके आगे तो मैथमेटिक्स है, इसके आगे तो क्या है, मैथमेटिक्स है। इसके आगे इन इक्वेशंस को सॉल्व करके आप यहाँ पे कोई भी पार्ट सॉल्व कर सकते हैं। जब भी आपके सामने क्वेश्चन आएगा तो कोई एक पैरामीटर मिसिंग होगा, वो आपसे पूछा जाएगा। अगर आप इक्वेशन लिख पा रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हमारे लिए सॉल्व करना कोई बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है, दो इक्वेशन से हम सॉल्व कर सकते हैं। क्या यहां पर आपको समझ में आया कि पिछले सवाल में मैंने क्यों एमजी का कंपोनेंट किया था और इस बार क्यों मैंने टेंशन का कंपोनेंट किया है? क्योंकि इस बार आप देख पा रहे हैं जो टेंशन force था वो रेडियल एक्सिस के अलोंग नहीं लग रहा था, लेकिन वर्टिकल circular motion में आपने ऑब्जर्व किया था कि जो टेंशन force था वो रेडियल एक्सिस के अलोंग लग रहा था।
मुझे उम्मीद है कि अब आज के बाद आप ये सवाल किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें तो पता ही नहीं चलता कब आप किस force का कंपोनेंट कर देते हैं। मुझे लगता है कि आज के बाद आप एक्सिस ड्रॉ करेंगे, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि हमें किस force को कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करना है और किस force को कंपोनेंट्स में रिजॉल्व नहीं करना है। पक्का? तो देखिए दो इक्वेशंस आ चुकी हैं, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। हमसे फर्स्ट पार्ट में क्या पूछा गया था, टेंशन इन अ स्ट्रिंग। जल्दी बताइए what will be your answer. Tension in a string निकालनी है। दूसरी वाली इक्वेशन को देखिए, टी कॉस थीटा बराबर एम जी लिखा हुआ है। क्या मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि टेंशन की जो वैल्यू है that will be M G divided by cos theta. This will be the answer of A part. B part, speed of a particle. एक काम करिए, दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दीजिए। जैसे आप दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करेंगे, आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि ये वैल्यू आ जाएगी टेन थीटा और टेन थीटा बराबर आ जाएगा V square by R G. तो यहाँ से वी की वैल्यू लिख सकते हैं square root of R G tan theta. लेकिन आर रेडियस है, ध्यान से देखिए रेडियस की वैल्यू कितनी है, एल साइन थीटा। तो उस वैल्यू को यहाँ पे हमें सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा भाई। तो यहाँ पर उस वैल्यू को अगर हम सब्सटीट्यूट कर दें और साइन थीटा को further sine theta upon cos theta लिख लें, तो बताइए एक्सप्रेशन आपके सामने क्या बन जाएगा, square root of L G sine square theta divided by the cos theta. This is the speed of a particle. Clear है? नेक्स्ट एक और पार्ट पूछा गया था, that was the time period. थोड़ा सा इस पार्ट पे गौर फरमाइएगा, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि कई बार मैंने देखा है जेईई मेंस में आपके पास जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन पूछ लिया जाता है। टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन का मतलब क्या है? यहाँ पर पार्टिकल को पूरा एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में जो वक्त लगा, that was the time period of revolution. तो बताइए आप क्या लिखेंगे? यूनिफॉर्म circular motion कर रहा है, मुझे नहीं लगता कि मुझे बताने की जरूरत है। यूनिफॉर्म circular motion कर रहा है, क्या करना चाहिए? यहां पर मैं कह सकता हूं टाइम पीरियड, इसको टी डैश से रिप्रेजेंट कर देता हूं। अरे भाई टेंशन को भी टी से रिप्रेजेंट किया है, टाइम पीरियड को टी डैश से रिप्रेजेंट कर देते हैं, नहीं तो पता चले कि कुछ जनाब ऐसे हैं कि इधर टाइम पीरियड और इधर टेंशन रख के काट दिए और फिर सोच रहे हैं ये क्या हो गया। इसलिए मैंने टाइम पीरियड को टी डैश से रिप्रेजेंट कर दिया। और मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, two pi r divided by V. ये सभी को समझ आया? अरे यूनिफॉर्म circular motion हो रहा है तो पूरा एक चक्कर लगाएगा तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, टू पाई आर. और वी स्पीड से चल रहा है तो क्या मैं two pi r upon V लिख दूं क्या? कोई जनाब तकलीफ? जरा ध्यान से देखना, यहाँ पर अगर मैं सभी वैल्यूज को पुट करूं, टू पाई आर, आर की वैल्यू आपको ऑलरेडी पता है, आर की वैल्यू कितनी थी बेटा, एल साइन थीटा। और यहाँ पर वी, वी की वैल्यू आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं, और यहाँ से अगर वी की वैल्यू को सब्सटीट्यूट करेंगे तो देखिएगा यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा बाहर आ जाएगा। तो ये एक्सप्रेशन ऐसे भी लिखा जा सकता था, sine theta into square root of L G बटे कॉस थीटा। तो मैं उसी एक्सप्रेशन को यहाँ पे सब्सटीट्यूट करता हूँ, टू पाई आर, और ये एक्सप्रेशन बनेगा आपके सामने sine theta into square root of Cos theta divided by L G. ठीक है भाई, साइन थीटा से sine theta term cancel out हो जाएगा, इस एल को अंदर ले जाएं तो एक एल कैंसिल आउट होगा, तो आपके पास ये टर्म आ रहा है two pi into square root of L cos theta divided by G. ये देखिए भाई, सभी का आंसर ये आना चाहिए, this is the time period of revolution. अब मैं आपसे ये कहूंगा कि जरा ऑब्जर्व करिएगा क्वेश्चन में, what is L cos theta, थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं यहाँ पे गौर दे रहा हूँ। आप जरा क्वेश्चन में ऑब्जर्व करिए कि यहाँ पे एल कॉस थीटा क्या था। ये ला, ये लीजिए मैंने स्क्रीन पर नीचे ला दिया इसको। एल कॉस थीटा क्या था, देखिए ये लेंथ एल थी और ये डिस्टेंस अगर आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, ये जिस पॉइंट पर रस्सी कनेक्टेड है वहां से प्लेन, जिस प्लेन में पार्टिकल circular motion कर रहा है उसका ये डिस्टेंस है एल कॉस थीटा। और अगर मैं इसे एच बोल दूं, क्या बोल दूं, एच बोल दूं, तो आप समझ पा रहे होंगे इसी टाइम पीरियड को मैं two pi into square root of H by G लिख सकता हूं। अगर चाहें तो इस एक्सप्रेशन को याद रख सकते हैं, क्योंकि कई बार मेंस लेवल पर डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं और आपसे टाइम पीरियड पूछ लिया जाता है। तो आपको याद होगा एक सिंपल पेंडुलम का time period two pi square root of L by G होता था, सिमिलर उसी से मिलता जुलता एक्सप्रेशन आ रहा है यहाँ पर, लेकिन उस एल की जगह यहाँ पर क्या आ गया, एच, और where H is a distance of a point जहां पर रस्सी कनेक्टेड है फ्रॉम द प्लेन। क्लियर है? तो मेरा आज का वीडियो का जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो मुझे उम्मीद है कि पूरा हो चुका है। मैंने आपसे नहीं ये प्रॉमिस किया था कि मैं यहाँ पे एडवांस इलस्ट्रेशन कराऊंगा, मैंने कहा था कि मैं उन टॉपिक्स पे चर्चा करूंगा, ऐसे कॉन्सेप्ट्स को यहाँ पर बताऊंगा जहां पर हमें जनरली चैलेंज फेस होता है। अब मैं आपसे ये कहूंगा कि आप डायनेमिक्स के कहीं से कोई भी प्रॉब्लम्स उठाइए, उनको सॉल्व करना शुरू करिए। जो आपको तीन स्टेप्स बताए गए हैं उनको सिंसियरली फॉलो करिए। I am sure you will reach to the final answer, और ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। और बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जहां पर आपको उतनी ज़्यादा physics में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है। जैसे ही मुझे वक्त मिलेगा तो मैं कोशिश करूंगा उन सभी टॉपिक्स पर आप लोगों के लिए और भी सारे वीडियोस ला सकूं, जिससे कि आपके कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जो है physics को लेकर के वो इम्प्रूव हो सके। Okay, so thank you so much.